वेलकम बैक स्टूडेंट्स हम लोग आजकल पढ़ रहे हैं हिंदी सिनेमा और उसका अध्ययन, जो कि आपके बीए प्रोग्राम का पेपर है। इसका इकाई एक हम लोग कर चुके हैं, इकाई दो के हम पार्ट एक और पार्ट दो कर चुके हैं। आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं इकाई दो का पार्ट तीन। तो आई थिंक कि आपको सभी को ये समझ में आ जाएगा अच्छी तरह से जब आप पढ़ेंगे तो। पाठ का नाम है इसका हिंदी सिनेमा की भाषा और उसके विभिन्न प्रकार। पाठ का नाम है सिनेमा की भाषा और उसके विभिन्न प्रकार। चलिए बेटे शुरू करते हैं। सिनेमा 19वीं शताब्दी का एक महान आविष्कार है, ये हम सभी को मालूम है बेटे। और इस खोज ने मानव जीवन की कल्पना और रचनात्मकता को एक नई उड़ान दी है, ये भी हम सबको मालूम है बेटा। फ़िल्में बनने के बाद से बहुत ही सारे चेंजेस आ गए लोगों के मनोरंजन के तौर तरीकों में, सामाजिक संदेश देने के तौर तरीकों में काफ़ी बदलाव आ गए। सिनेमा अपने आप में विज्ञान है, लेकिन फिर भी ये कहीं ना कहीं जब अपनी अभिव्यक्ति करता है तो एक कलात्मक होता है और इसीलिए इसको आजकल की सभी के सभी कलाओं के मुकाबले ज़्यादा प्रभावशाली माना जाता है, ज़्यादा सशक्त माना जाता है, ज़्यादा ही शक्तिशाली माना जाता है। सिनेमा में साहित्य, संगीत, कला, इन सभी को सम, सम, इन सभी का बेटे समावेश होता है, यानी कि इसमें सभी के सभी समाये हुए होते हैं। दरअसल सिनेमा में समकालीन समस्त कलाएँ अपने उत्कृष्टतम रूप में सिनेमा को कलेक्टिव आर्ट बनाती हैं, यानी कि जो मौजूदा टाइम में जितनी भी कलाएँ हैं वो सारी की सारी सिनेमा में शामिल हैं और मिलकर के इसको कलेक्टिव आर्ट बनाती हैं। फ़िल्म में अनेक अर्थों में प्रकट होती है। कोई फ़िल्म जो होती है वो सामूहिक कला है, इसीलिए क्योंकि ये सामूहिक कोशिश होती है। एक फ़िल्म को बनाने के लिए बहुत सारे आर्टिस्ट काम करते हैं, एक्टर्स होते हैं, म्यूजिशियंस होते हैं, राइटर्स होते हैं, डायरेक्टर्स होते हैं, तो सभी के सभी अपनी अपनी आर्ट दिखाते हैं, तब जाकर के सिनेमा जो है वो एक कलेक्टिव आर्ट के रूप में हमारे सामने आ पाती है। तो सिनेमा ने संवेद स्वर में कहानी कहने के लिए जो नई भाषा विकसित की है उसे कैमरे की भाषा भी कहते हैं। अब सिनेमा हमारे सामने जिस तरीके से कहानियाँ लेकर के आता है उसे कैमरे की भाषा भी कहते हैं बेटे, क्योंकि सिनेमा कहानी सिर्फ़ सुनाने की बजाय कि उसको दिखाते हुए सुनाता है। साहित्य में जिस तरह सार्थक शब्दों के समूह द्वारा वाक्य बनाए जाते हैं और फिर वाक्यों से अनुच्छेद बनाए जाते हैं, जैसे साहित्य में होता है कि शब्द क्या होता है, सार्थक समूह होते हैं, जो है एक सार्थक समूह होता है वर्णों का, तो जब शब्द होते हैं वो मिलकर के वाक्य बनाते हैं, वाक्य मिलकर के अनुच्छेद बनाते हैं। ठीक इसी तरीके से सिनेमा में भी कई शॉट मिलकर के सीन बनाते हैं और सीन मिलकर के सीक्वेंस बनाते हैं और फिर सीक्वेंस मिलकर के सारा का सारा एक फ़िल्म बनाती है। इसी तरह से कोई लेखक अगर किसी विषय को चुन करके उसमें क्रमवार वाक्यों को, अनुच्छेद को जोड़ते, मतलब सीरियल वाइज लगाते हुए कहानी कहता है, ठीक उसी तरीके से कोई निर्देशक भी होता है, वो भी अपने सारे के सारे जो शॉट्स होते हैं, सीन्स होते हैं, सीक्वेंस होते हैं, उनको एक तरह से सीरियल वाइज लगा करके फ़िल्म की कहानी को पर्दे पर उतारता है।
तो यहाँ हम ये बात कह सकते हैं कि साहित्य में जो स्थान शब्दों का होता है, फ़िल्म में वही स्थान शॉट का होता है। शॉट क्या होता है अभी हम जान लेंगे बेटे। सिनेमा में दिखने वाला एक शॉट दरअसल कई बार पूरे परिवेश, पात्र की मनोस्थिति, स्थान आदि सभी को एक क्षण में व्याख्यायित कर देता है। कई बार ऐसा होता है कि एक शॉट में ही हमें किसी स्टोरी के बारे में, किसी फ़िल्म के बारे में काफ़ी कुछ पता चल जाता है, जबकि साधारण भाषा में इतनी बात कहने के लिए कई बार ऐसा हो सकता है कि पूरा एक अनुच्छेद लिखना पड़ जाए। तो शॉर्ट के ज़रिए कई बार बहुत बड़ी बड़ी बातें बहुत शॉर्ट फॉर्म में कह दी जाती है। इसीलिए सिनेमा की भाषा जो है उसे अपनी अभिव्यक्ति में बेजोड़ माना जाता है, क्योंकि बहुत कम शब्दों में कई बार कई बार फेस एक्सप्रेशन से भी ये बेटा सिनेमा में बहुत सी बातें कह दी जाती है जिनके लिए डायलॉग की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो सिनेमा में सबसे पहले ग्रिफिथ ने दृश्यों को शॉर्ट में विभाजित किया था। ग्रिफिथ थे, उन्होंने शॉर्ट्स बनाए थे सबसे पहले और प्रत्येक शॉट एक वाक्य या एक शब्द होता है फ़िल्म सिनेमा की भाषा का एक तरीके से। हर शॉट को आप एक वाक्य या एक शब्द मान सकते हैं और शब्दों की तरह शॉर्ट की भाषा भी हुआ करती है। शब्दों की तरह ही शॉर्ट भी मिलकर के मूवी बनाते हैं या सिनेमा बनाते हैं। कथा साहित्य में कहानी को जिस तरीके से अनुच्छेदों में, परिच्छेदों में विभाजित करने की ज़रूरत होती है, ठीक उसी तरीके से सिनेमा की कहानी को भी मिक्स या फेड करके जो किया जाता है, एक तरह से विभाजित किया जाता है और इकट्ठा किया जाता है और सिनेमा की भाषा मेनली कैमरे की भाषा होती है। सिनेमा की भाषा जिसे हम कहते हैं मेनली वो कैमरे की भाषा होती है। तो सिनेमा की भाषा और इसके प्रकार के बारे में बात करेंगे। सिनेमा 19वीं सदी का सबसे महान आविष्कार है और विज्ञान होते हुए भी अभिव्यक्ति में कलात्मक है। अभी तक जो चीज़ें हम पढ़ के आए हैं, सभी कलाओं में सबसे ज़्यादा सशक्त है, प्रभावशाली है और समकालीन सभी कलाएँ जो है उनमें सबसे उत्कृष्ट स्तर पर जो है ये प्रकट होता है और कलेक्टिव आर्ट भी इसको कहा जाता है। और फ़िल्म के निर्माण में कला और विज्ञान, साधना और व्यवसाय, वैयक्तिक रचनाशीलता और सामूहिक प्रयत्न का गहरा सामंजस्य होता है। ये सारी की सारी चीज़ें मिलती हैं तभी जाकर के फ़िल्म बनती है। कला मिलती है विज्ञान के साथ, साधना और व्यवसाय, ये सारी चीज़ें इकट्ठी होती हैं तभी एक फ़िल्म का निर्माण हो पाता है। और साथ ही अभिनेता, निर्देशक, कथाकार, फोटोग्राफर, संगीतकार, गायक, वादक, नर्तक, तकनीकी विशेषज्ञ, ये सभी लोग मिलकर के जब योगदान देते हैं तब जाकर के एक फ़िल्म बन पाती है। और साथ में इसके लिए पूंजी की भी आवश्यकता होती है, पैसे की भी आवश्यकता होती है, बाज़ार की भी चिंता होती है, साथ में कि फ़िल्म चलेगी या नहीं चलेगी। साथ में दर्शक समूह का भी ध्यान रखना पड़ता है कि हमारी ऑडियंस कौन होगी, कौन लोग हमारे दर्शक होंगे, किसके लिए हम फ़िल्म बना रहे हैं, वो लोग फ़िल्म देखने के लिए आएँगे या नहीं आएँगे, ये सब बातें ध्यान रखनी होती है बेटे।
सिनेमा से मनुष्य का नज़रिया भी बदला है बेटा। किसी चित्र या नाटक में इतना सूक्ष्म अवलोकन जो है वो संभव नहीं है चित्र के ज़रिए या नाटक के ज़रिए जितना कि सिनेमा से कर दिया जाता है। तो सिनेमा इस युग की नई भाषा है जिसमें कथा भी प्रस्तुत की जा रही है और डॉक्यूमेंटेशन भी हो रहा है बेटे। अब है सिनेमा की भाषा। सिनेमा में क्रमवार कई शॉट के संयोजन से सीन और सीन के संयोजन से सीक्वेंस की रचना होती है। बेटा जैसे साहित्य में शब्दों से मिलकर के वाक्य बनते हैं, वाक्यों से मिलकर के अनुच्छेद बनते हैं, ठीक ऐसे ही सिनेमा में शॉट से मिलकर के सीन बनते हैं और सीन्स मिलकर के सीक्वेंस बनाते हैं। साहित्य में जो महत्व शब्दों का होता है, सिनेमा में वही स्थान शॉर्ट्स का है। यहाँ पे ये बात आप ध्यान रखिएगा बेटे। सिनेमा में दिखने वाला एक शॉट कई बार पूरे परिवेश, पात्र की मनोस्थिति, स्थान आदि सभी को एक क्षण में स्पष्ट कर देता है। जैसे आपने अगर गाना देखा हो बेटा, एक फ़िल्म आई थी मैं हूँ ना, उसमें एक गाना था चले जैसे हवाएँ सनन सनन वाला, पूरा का पूरा एक ही शॉट में फ़िल्म आया गया गाना है वो। तो भाषा में संभव है कि इसके लिए एक अनुच्छेद लिखना पड़े। सिनेमा की भाषा की जो अभिव्यक्ति है उस वो भी, उसमें भी अभिव्यक्ति में भी अपने आप में बेजोड़ है, क्योंकि जो भी बात कहनी है सिनेमा कह जाता है बहुत कम शब्दों में कई बार, और कई बार बिना शब्दों के भी कह जाता है। सिनेमा की मूलभूत इकाई है वो शॉट है। शॉट क्या होता है? एक बार कैमरा ऑन किया और उसके बाद जो कुछ शूट किया पूरा करने के बाद जब कैमरा ऑफ़ होता है तो कैमरा ऑन और ऑफ़ के बीच में एक बार के ऑन और ऑफ़ में बीच में जो चीज़ें शूटिंग हुई वो एक शॉट कहलाता है। एक तरीके से शॉट जो है वो सिनेमा का एक वाक्य या एक शब्द होता है। शब्दों की तरह शॉर्ट की भाषा जो फ़िल्मों की एकांतिक भाषा होती है, पूरी कहानी सीन्स में डिवाइड होती है, सीन सीक्वेंस में और सीक्वेंस शॉट में डिवाइड होती है। एक शॉट बेटा कैमरा ऑन होने और ऑफ़ होने के बीच का समय होता है और एक फ्रेम के बाद दूसरा फ्रेम आता जाता है। अब शॉट के बारे में जानेंगे हम शॉट कट अवे कैसे कहते हैं। एक शॉट के बाद कट बोल करके दूसरा शॉट जहाँ जोड़ा जाता है उसे शॉट कट अवे कहते हैं। एक तरीके से ये अर्ध विराम या पूर्ण विराम की तरह से होगा, जहाँ पर दो शॉट जुड़ते हैं उसे शॉट कट अवे कहते हैं। इसके बिना सिनेमा के पर्दे पर कहानी कहना बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि शॉर्ट अगर जोड़े नहीं जाएँगे तो कहानी पूरी बनेगी नहीं। अब शॉर्ट के प्रकार क्या क्या होते हैं, पूरी की पूरी कहानी जो होती है वो शॉर्ट्स में बटी हुई होती है। तो कौन कौन से शॉर्ट्स होते हैं वो हम देखेंगे। बर्ड व्यू शॉट बोलते हैं एक, पहले ये हेलीकॉप्टर से लिए जाते थे बर्ड व्यू शॉट, अब ड्रोन से ले लिए जाते हैं बेटा, मतलब बहुत ऊंचाई से ये शॉट्स लिए जाते हैं, जिससे ये पता चलता है कि कहानी किस देश की है, किस शहर की है, ये बात पता चलती है। आपने देखा होगा कई बार फ़िल्मों में तो शुरुआती पहला सीन जो होता है कई बार वो बर्ड व्यू शॉट होता है, जिसमें पूरा का पूरा शहर दिखाया जाता है। जैसे once upon a time, once upon a time in Mumbai में क्या था, शुरुआत में सबसे पहला सीन जो दिखाया गया था बहुत ऊंचाई से मुंबई का सीन दिखाया गया था, तो वो बर्ड व्यू शॉट था बेटे।
इसके बाद होता है मास्टर शॉट, जिसे कि एस्टेब्लिशिंग शॉट कहते हैं। तो कहानी किस जगह की और किस परिवेश की है, नायक नायिका के आसपास का माहौल और पृष्ठभूमि से स्थापित की जाती है। जैसे कि नायक के घर के आसपास का जो दिखा दिया जाता है, कहाँ पर रह रहा है, वो सब दिखाया जाता है, वो मास्टर शॉट होता है। उसके बाद होता है फुल शॉट, जो कि कलाकार के पूरे शरीर को दिखाता है, इसे लॉन्ग शॉट भी कहते हैं। कलाकार की पूरी बॉडी को दिखाता है, कलाकार के हाव भाव और क्रियाएँ दिखाई जाती है। इसके बाद होता है मिड शॉट, जिसमें शरीर का ऊपर हिस्सा, कमर से ऊपर का हिस्सा दिखाया जाता है, इसे मिड शॉट कहते हैं। और मिड क्लोजअप बोलते हैं कंधे से ऊपर चेहरे तक हाव भाव जिसमें बारीकी से दिखाई पड़ते हैं बेटे। इसके बाद होता है एक्सट्रीम क्लोजअप, जिसमें चेहरे के हाव भाव दिखाई पड़ते हैं। और इसके बाद होता है किसी वस्तु का चित्रण भी इसी तरीके से किया जाता है। तो कौन कौन से शॉट हुए बेटा? पहला हुआ बर्ड व्यू शॉट, जिसमें पूरे पूरे शहर दिखा दिए जाते हैं। उसके बाद मास्टर शॉट, जिसमें कि किसी का घर वगैरह दिखाई दिया जाता है, नायक नायिका का। उसके बाद फुल शॉट बोलते हैं, जिसमें कलाकार का पूरा शरीर दिखता है, इसे लॉन्ग शॉट भी कहते हैं। इसके बाद मिड शॉट होता है, जिसमें शरीर का ऊपरी हिस्सा यानी कि कंधे से जो है कमर से ऊपर का हिस्सा दिखाया जाता है। फिर होता है मिड क्लोजअप, जिसमें कंधे से ऊपर चेहरे तक के हाव भाव दिखाई जाते हैं। और एक्सट्रीम क्लोजअप होता है, जिसमें चेहरे के स्पष्ट भाव दिखाई पड़ते हैं। तो ओटीएस कहते हैं ओवर द शोल्डर, दो व्यक्तियों की बातचीत की, जैसे ओ ओटीएस बोलते हैं, ओटीएस शॉट बोलते हैं बेटा। जब दो लोगों की बातचीत हो रही है, उनका दोनों का बोलने वालों का चेहरा दिखाई पड़ता है और कंधा दिखाई पड़ता है। बोलने वाले का चेहरा दिखता है, सुनने वाले का कंधा दिखाई पड़ता है, तो इसे ओवर द शोल्डर शॉट कहते हैं बेटा। फेस टू फेस, जब दो व्यक्ति एक दूसरे के सामने साइड से दिखते हैं उसे फेस टू फेस सेट कहते हैं, यानी कि देखने वालों को, बात करने वालों का चेहरा एक दूसरे की तरफ होता है और उनकी शूटिंग हो रही होती है। अगला होता है लो एंगल शॉट, वस्तु या पत्र को महिमा मंडित करने के लिए कैमरा नीचे रखा जाता है ताकि इमेज बड़ी दिखे। आपने देखा होगा ताजमहल की, गेटवे ऑफ इंडिया की लोग इमेज लेते हैं पूरी पूरी, वो लो एंगल शॉट से लेते हैं क्योंकि नीचे रख करके, कैमरा को नीचे रख करके पूरा का पूरा जो व्यू है वो कैमरे में आ जाता है। और <clears throat> हाई एंगल शॉट बनाने के लिए, किसी चीज को कमतर दिखाने के लिए, किसी चीज को प्रभावहीन दिखाने के लिए हाई एंगल शॉट लिया जाता है, जिसमें कलाकार जो होता है या फिर जो मॉन्यूमेंट होता है वो छोटा दिखता है। अगला है सीन शॉट को सही रूप से जोड़ने पर सीन बनता है। जो शॉट होते हैं उनको सही से जोड़ दिया जाए तो सीन बन जाता है। सीन क्या होता है? शॉट के जुड़ने पर सीन बनता है और एक स्थान पर एक घटना के लिए दिए गए सारे शॉट चाहे कितनी ही देर क्यों न चले मिलकर के एक सीन बनाते हैं। एक सीन का मतलब है एक जगह पर जो घटना हो रही है उसको पूरा का पूरा फिल्माना, वो सीन कहलाता है। और सीक्वेंस होता है, सभी सीन्स को कहानी के क्रम के अनुसार लगाया जाता है। शूटिंग कहानी के क्रम से नहीं होती है बेटे कभी भी। आमतौर पर क्या होता है?
कि कोई शूटिंग होनी है, एक लोकेशन पर बहुत सारी शूटिंग होनी है, जो फ़िल्म में कई जगह दिखानी है तो उसको एक साथ कर लिया जाता है। और बाद में इन सारे के सारे सीन्स को असेंबल किया जाता है तो सुविधा अनुसार अलग अलग जगह पर शूटिंग करके उन सबको एडिटिंग करके जोड़ा जाता है तो इसे सीक्वेंस कहते हैं बेटा। सीक्वेंस में से सीरियल वाइज सबको लगाना, शॉर्ट का मतलब शब्द, सीक्वेंस प्रभावी बनाने के लिए प्रकाश संयोजन और पार्श्व संगीत का भी योगदान होता है, यानी कि बैकग्राउंड म्यूज़िक का भी इस्तेमाल किया जाता है और लाइटिंग इफ़ेक्ट का भी इस्तेमाल किया जाता है बेटे। आगे सिनेमाई भाषा में प्रकाश संयोजन का महत्व, प्रकाश संयोजन की लाइटिंग का क्या फ़ायदा होता है इसमें? सिनेमा में सिर्फ़ कैमरे की भाषा नहीं होती, जो कुछ भी बोला जाता है या कहा जाता है वो सब समेकित रूप से फ़िल्म की भाषा होती है। प्रकाश संयोजन फ़िल्म को अर्थवान बनाता है, मीनिंगफुल बनाता है एक तरीके से, और कैमरा जो है वो पात्रों के मनोभावों को और भी ज़्यादा गहराई से दर्ज करता है। सिनेमा में कई तरह की लाइटों का इस्तेमाल किया जाता है बेटे। लाइट क्या क्या होती है? एक होती है fill light, practical light, flash light, low की लाइट, हाई की light, motivated light, candle light. तो प्रकाश संयोजन द्वारा फ़िल्म की भाषा को और ज़्यादा प्रभावशाली बनाया जाता है, संप्रेषणीय बनाया जाता है। शॉर्ट में क्या दिखेगा, कितना दिखेगा और कैसा दिखेगा, ये सब प्रकाश संयोजन से ही निर्धारित किया जाता है। न केवल भाषा की मारक क्षमता बढ़ती है इससे, बल्कि ये भी तय होता है कि दर्शक को कितना तथा कैसा दिखाना है। जैसे कि गुरुदत्त की फ़िल्में या कागज़ के फूल और साहब बीबी और गुलाम, इनमें सही प्रकाश संयोजन की वजह से जो भाषा की क्षमता बढ़ जाती है। हॉरर फ़िल्मों में खास तौर पर लाइटिंग इफेक्ट्स का बहुत ज़्यादा महत्व होता है बेटे। सिनेमाई भाषा में पार्श्व ध्वनि संयोजन का महत्व, बैकग्राउंड म्यूज़िक जिसे कहते हैं आप लोग, दृश्य भावा को, भाषा को जीवंत बनाने के लिए पार्श्व ध्वनि का प्रयोग किया जाता है। जो सामने दिखाई पड़ रहा है स्क्रीन पर, उसको इफ़ेक्टिव बनाने के लिए बैकग्राउंड म्यूज़िक का सहारा लिया जाता है और शॉर्ट्स को ये प्रमाणिक और यथार्थ बनाता है बैकग्राउंड म्यूज़िक। आभासी अनुभव को वास्तविक अनुभव कराने में सहायक होता है और परिवेश को जीवन बनाने में सहायक होता है और शॉर्ट को रियलिस्टिक बनाने में भी कहीं ना कहीं ये फॉलो साउंड करता है। दरवाजे की आवाज़, गाड़ी की आवाज़, जूते, घड़ी, बर्तन, पानी की आवाज़, ये सब की सब जो होती है ये जो है क्या है कि आपकी जो है फ्लैशबैक की साउंड कहलाती है। ठीक है बेटा। सिनेमा के प्रकार, अब सिनेमा कितने कितने प्रकार का होता है ये हम यहाँ पर जान लेंगे। भारतीय सिनेमा को कहानी के ट्रीटमेंट और प्रस्तुति के लिहाज से दो भागों में बांटा जा सकता है, व्यावसायिक सिनेमा और समानांतर सिनेमा। जब फ़िल्म का उद्देश्य सिर्फ़ मुनाफा कमाना होता है, केवल प्रॉफिट कमाना होता है, तो हम उसे व्यावसायिक सिनेमा कहते हैं। किसी भी संजीदा मुद्दे पर फ़िल्म बनाई जाती है तो हम समांतर सिनेमा के बारे में उसको रखते हैं। ऐसी फ़िल्म का उद्देश्य मुनाफा कमाना नहीं होता है, बल्कि दर्शकों तक एक संवेदना को पहुंचाना होता है, एक संदेश को पहुंचाना इनका संदेश होता है, मतलब मकसद होता है।
प्रांत विशेष की भाषा, संस्कृति और जीवन शैली को ध्यान में रखकर बनी फ़िल्में क्षेत्रीय सिनेमा कहलाती हैं। किसी लोकल एरिया की भाषा को, वहाँ की आदतों को, वहाँ के व्यवहार को ध्यान में रखकर बनी हुई फ़िल्में क्षेत्रीय सिनेमा के अंतर्गत आती हैं और क्षेत्रीय सिनेमा का प्रचार प्रसार कई बार उसी राज्य विशेष तक सीमित होता है जहाँ की वो भाषा होती है या जहाँ की वो कल्चर होती है या जहाँ का वो लाइफस्टाइल होता है। इस प्रकार की फ़िल्मों को दर्शक भी और जो व्यावसायिक फ़िल्में हैं उनके मुकाबले बहुत कम मिल पाते हैं, लोग कम देखते हैं क्योंकि उनके क्षेत्र की भाषा होती है, उनके क्षेत्र की एक तरह से क्या है कि बैकग्राउंड होती है इसलिए। और क्षेत्रीय सिनेमा की विषय वस्तु में व्यावसायिक और समानांतर सिनेमा दोनों को पर्याप्त प्रभाव मिलता है। क्षेत्रीय सिनेमा में समानांतर सिनेमा भी काफ़ी बनता है और व्यावसायिक सिनेमा भी काफ़ी बनता है। दूसरा है व्यावसायिक सिनेमा। भारत में हर साल सभी भाषाओं की कुल सोलह सौ से भी ज़्यादा फ़िल्में बेटा रिलीज़ होती है और व्यावसायिक या मुख्य धारा के सिनेमा से आशा उन फॉर्मूला फ़िल्मों से है जिनमें एक साथ एक्शन, कॉमेडी, रोमांस, सस्पेंस और मेलोड्रामा होता है। मतलब फीचर फ़िल्मों की बातें हो रही है और वर्तमान में व्यावसायिक सिनेमा में आइटम नंबर, हिंसा और उत्तेजक दृश्यों की भी खास जगह बन चुकी है। तो भारत में हिंदी, तमिल, तेलुगु, बांग्ला, भोजपुरी और इनके अलावा और भी बहुत सारी भाषाओं में बनने वाली ज़्यादातर फ़िल्मों को हम इस श्रेणी में रख सकते हैं। ये कॉमर्शियल सिनेमा होता है जिसका मकसद होता है पैसा कमाना। तो व्यावसायिक सिनेमा में फ़िल्मों का ट्रेंड दर्शकों की पसंद और झुकाव के हिसाब से बदलता रहता है। कभी किसी तरह की फ़िल्में आती हैं, कभी किसी और थीम पर फ़िल्में आने लग जाती हैं, तो इसीलिए होता है ताकि जो ऑडियंस है, जो दर्शक हैं, उनके स्ट्रेस की, इंटरेस्ट की फ़िल्में लाई जाए ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा देखें और ज़्यादा से ज़्यादा आमदनी हो। क्षेत्रीय भाषाओं की फ़िल्मों पर भी व्यावसायिक सिनेमा की फॉर्मूला फ़िल्मों का असर दिखाई पड़ता है। जो क्षेत्रीय भाषाओं की फ़िल्में हैं उन पर भी जो हिंदी की, इंग्लिश की मूवीज़ हैं उनकी एक तरह से उनकी फॉर्मूला फ़िल्में जो है उनका असर दिखाई पड़ने लगता है और ज़्यादातर प्रदर्शित होने वाली फ़िल्में जो है वो फॉर्मूला फ़िल्में ही कही जाती हैं। अगला है समानांतर सिनेमा। ऐसा जन सरोकारी और यथार्थवादी कला आंदोलन जिसका संबंध सिनेमा से, जिनमें संबंध के यथार्थ जीवन का न केवल यथार्थ फिल्मांकन हुआ बल्कि व्यावसायिक सिनेमा से विशुद्ध मनोरंजन और अतिरंजन से युक्त कहानियों से अलग आम जन की कहानियों को प्रमुखता से जगह मिली। जब सिक्सटीन सिक्सटीज के दशक में बेटा देखा गया कि फ़िल्में केवल मनोरंजन के नाम पर एक तरह से कहीं ना कहीं उनका पतन हो रहा है तो समानांतर सिनेमा बनाना शुरू किया गया भारत में, जो कि इटली जैसे देशों में पहले से बन रहा था। इस सिनेमा ने कथ्य और शिल्प दोनों स्तर पर सिनेमा में नए प्रयोग किए। मतलब कहीं ना कहीं जो सामाजिक समस्याएँ थी, केवल मनोरंजन करना इन फ़िल्मों का साधन जो है कि एक तरह से मकसद नहीं था, बल्कि कुछ ना कुछ ये संदेश भी दिया करते थे। तो ऐसी फ़िल्मों का निर्माण शुरू हुआ। 1925 में बाबू राव पेंटर की फ़िल्म थी सावकारी पाश और उसके बाद आई आई दुनिया न माने। ये फ़िल्में जो थी ये समानांतर सिनेमा की शुरुआत कही जा सकती है इन फ़िल्मों से कि भारत में समानांतर फ़िल्मों की शुरुआत सावकारी पाश और दुनिया न माने जैसी फ़िल्मों के साथ हुई थी। साथ में ही ख्वाजा अहमद अब्बास की फ़िल्म आई थी धरती के लाल 1946 में और चेतन आनंद की फ़िल्म आई थी नीचा नगर, वो भी कहीं ना कहीं समानांतर फ़िल्म की श्रेणी में ही आती है।
इसके बाद 1950 से 70 के दशक के दौरान कई नए कलाकार आए निकल करके फ़िल्में बनाने वाले, सत्यजीत रे, गुरुदत्त, वी शांताराम वगैरह के नाम खास तौर पर इसमें लिए जाते हैं। इनकी फ़िल्मों ने भारत में सचेतन, यथार्थवादी कला सिनेमा की न केवल नींव रखी, बल्कि इनकी फ़िल्मों ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी कई पुरस्कार जीते। इन्होंने केवल भारत में ही फ़िल्मों की नींव नहीं रखी, बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर भी बहुत सारे अवार्ड जीते थे। इस दौर की समानांतर सिनेमा की प्रमुख फ़िल्मों में थी। जो समानांतर फ़िल्में जो कही जाती हैं, उनमें कौन कौन सी फ़िल्में प्रमुख थी? पथेर पंचाली, अपराजितो, अपुर संसार, दो बीघा ज़मीन, प्यासा, नागरिक, अजांत्रिक, अभिजन, ये सब की सब फ़िल्में जो थी बेटा, ये पैरेलल सिनेमा की कैटेगरी में आती थी। तो आगे 1970 से 80 के बीच समानांतर सिनेमा के फिल्मकार श्याम बेनेगल, मणि कौल, अपर्णा सेन, अदूर गोपाल कृष्णन, सईद मिर्ज़ा, गोविंद निहलानी, गुलजार वगैरह जो थे, ये सारे के सारे इस टाइम के फिल्मकार रहे जो कि समानांतर सिनेमा बना रहे थे। इनमें गोपाल कृष्णन, गिरीश कासरवल्ली, राजेंद्र सिंह बेदी, सईद मिर्ज़ा, कुमार साहनी, जी अरविंदन, ये सारे के सारे नाम आप ले सकते हैं। और इस दौर की प्रमुख जो फ़िल्में रही, जो समानांतर फ़िल्में रही, उनमें उसकी रोटी, आषाढ़ का एक दिन, अंकुर, निशांत, छत्तीस चौरंगी लेन, माया दर्पण, दुविधा, दीक्षा, स्वयंवरम, दस्तक वगैरह फ़िल्में प्रसिद्ध रही। यानी कि सत्तर से अस्सी के दशक के ये फिल्मकार प्रसिद्ध रहे और इनकी ये फ़िल्में प्रसिद्ध रही। इसके बाद 1990 के बाद में समानांतर सिनेमा की धारा अवरुद्ध हो गई, यानी कि समानांतर सिनेमा बनना कहीं ना कहीं रुकावट आने लगी, क्योंकि बढ़ते पूंजी के दबाव के कारण सरकार की ओर से सहयोग बहुत कम मिल रहा था। साथ में समस्या ये भी थी कि इन फ़िल्मों को प्रदर्शित कहाँ किया जाए, तो धीरे धीरे करके इन फ़िल्मों को सहयोग मिलना बंद हो गया और समानांतर सिनेमा बननी कम हो गई धीरे धीरे करके। तो फिल्मकारों की जो नई पीढ़ी थी उसने समानांतर सिनेमा के बीच की रेखा को धूमिल कर दिया, यानी कि समानांतर से समानांतर सिनेमा और जो व्यावसायिक सिनेमा था उनको एक तरीके से उन्होंने मर्ज कर लिया, उनके बीच में जो दूरी थी उसको गैप को मिटा दिया और अब वो ऐसी फ़िल्में बना रही हैं, ऐसी समानांतर फ़िल्में बना रही हैं कि जो समाज के लिए भी उन्मुख हैं और साथ में व्यावसायिक भी हैं। तो इन फिल्मकारों में बेटा राम गोपाल वर्मा, मणिरत्नम, विशाल भारद्वाज, ऋतुपर्णो घोष, अनुराग कश्यप, विधु विनोद चोपड़ा, राजू हिरानी, आमिर खान वगैरह का नाम लिया जा सकता है। इसके बाद देखेंगे हम क्षेत्रीय सिनेमा। किसी एक राज्य विशेष की भाषा, संस्कृति और झुकाव को ध्यान में रख करके बनाया जाता है क्षेत्रीय सिनेमा। तो दर्शकों का दायरा भी यहाँ पर बहुत सीमित होता है, बहुत कम लोग देखने वाले होते हैं और प्रदर्शन भी इसका अखिल भारतीय स्तर पर नहीं होता है, आमतौर पर उसी एरिया में किया जाता है जहाँ की ये भाषा होती है।
लेकिन क्षेत्रीय सिनेमा को पर्याप्त लोकप्रियता हासिल है। क्षेत्रीय सिनेमा को जब लोग अपने राज्य से बाहर निकल करके देखते हैं तो भी बहुत खुश होते हैं। तो उस राज्य के जो लोग होते हैं, कम से कम वो लोग तो सिनेमा को देखते ही देखते हैं। भारत में लगभग 20 भाषाओं में सिनेमा बनता है बेटे। भारत में लगभग 20 भाषाओं में फ़िल्म सिनेमा निर्माण होता है, जिनमें हिंदी के अलावा बांग्ला, तमिल, मराठी, तेलुगु, कन्नड़, उड़िया, गुजराती, भोजपुरी, पंजाबी, मलयालम, छत्तीसगढ़ी, असमिया भाषाएँ प्रमुख हैं। कुल मिलाकर 20 से 25 भाषाओं में सिनेमा निर्माण होता है भारत में बेटे। और समानांतर सिनेमा आंदोलन की जो विधिवत शुरुआत जो हुई थी वो भी बांग्ला सिनेमा से हुई थी, यानी कि बंगाल में सबसे पहले समानांतर सिनेमा का असर दिखाई पड़ा था। बांग्ला सिनेमा के प्रमुख फिल्मकारों में सत्यजीत रे, मृणाल सेन, अपर्णा सेन, ऋत्विक घटक, ऋतुपर्णा घोष वगैरह के नाम लिए जा सकते हैं। इसी तरीके से जब ये जो आंदोलन चल रहा था बेटा, एक समानांतर सिनेमा का आंदोलन जब चल रहा था तो ये लगभग पूरे भारत में चल रहा था और लगभग सभी भाषाओं में समानांतर सिनेमा के निर्माण हो रहे थे। कन्नड़ सिनेमा के एक महत्वपूर्ण, जैसे इसी तरीके से हम सबका एक एक करके देखते जाएँगे। अब हमने बांग्ला सिनेमा का देख लिया। बांग्ला सिनेमा में सत्यजीत रे, मृणाल सेन, ऋत्विक घटक, अपर्णा सेन, ऋतुपर्णा घोष ये लोग प्रमुख थे। तो कन्नड़ सिनेमा में प्रमुख जो फिल्मकार थे उनमें Girish Karnad, Girish Kasaravalli, P Seshadri, V I, G V Iyer ये प्रमुख रहे बेटा। इसके साथ ही मलयालम फ़िल्म उद्योग को जैसे कि मॉलीवुड भी कहा जाता है, ये भारत का चौथा सबसे बड़ा फ़िल्म उद्योग है। और प्रमुख फ़िल्मों में अडूर गोपालन, अडूर कृष्ण गोपालन, जी अरविंदन, शाजी एन करुण, टी वी चंद्रन वगैरह के नाम आ जाते हैं। बेटा मराठी सिनेमा का आरंभ तो दादा साहेब फाल्के ने ही किया था, जो कि सबसे पहले फ़िल्में बना रहे थे। उसके बाद मराठी सिनेमा के कई कलाकारों ने हिंदी सिनेमा को भी समृद्ध किया। मतलब वो लोग मराठी में भी फ़िल्में बना रहे थे और साथ में हिंदी में भी बना रहे थे। तमिल सिनेमा दक्षिण भारतीय सिनेमा में सबसे बड़ा फ़िल्म उद्योग माना जाता है बेटे। और 1960 में तमिल और तेलुगु दोनों भाषाओं में बलती, जो बोलती फ़िल्म बनी थी कालिदास, एक तरह से आलम आरा के तुरंत कुछ टाइम के बाद ही ये फ़िल्म बनी थी वहाँ पर, जो कि तेलुगु और तमिल दोनों भाषाओं में डब की गई थी। तो तमिल सिनेमा को कॉलीवुड भी कहा जाता है बेटे कई बार। तो एक समय हिंदी सिनेमा से प्रभावित प्रभावित होने वाला तमिल सिनेमा आज हिंदी सिनेमा को अपने कला से लगातार प्रभावित करता है। यानी कि किसी टाइम में तमिल सिनेमा जो होता था वो हिंदी भाषा से प्रभावित होता था, लेकिन आज हिंदी फ़िल्में तमिल भाषा से प्रभावित होती है, यानी कि चीज़ें उल्टी हो गई। तमिल सिनेमा के कई प्रतिभाशाली संगीत निर्देशकों ने भी हिंदी सिनेमा की संगीत परंपरा को दशक नब्बे के दशक में प्रभावित किया, जिनमें कि इलैया राजा, ए आर रहमान, ये ऐसे बेटा म्यूजिशियन थे जिन्होंने कि हमें साउथ इंडिया में रहते हुए पूरे इंडिया के लिए म्यूज़िक दिया और कहीं ना कहीं ने पुरस्कार भी बहुत सारे मिले।
आगे हम पढ़ेंगे सिनेमा के प्रकार के बारे में सिनेमा के प्रकार कौन कौन से होते हैं। तो जनसंचार और व्यवसाय एक ऐसा कला माध्यम है जिसमें लेखन, अभिनय, नाट्य, संगीत, नृत्य और तकनीकी का विश्वास, जिसमें ये क्या है कि एक समावेश होता है सिनेमा में। ये सारी की सारी चीज़ें होती हैं। एक समेकित कला है ये जिसमें कि सिर्फ़ एक मनुष्य नहीं बल्कि पूरी की पूरी टीम काम करती है, पूरे समूह काम करते हैं और सभी की सृजनात्मकता उसमें समाहित होती है। तकनीकी रूप से सिनेमा एक ऐसा विशिष्ट कला माध्यम है जो बिंदुओं को चलती फिरती, हिलती डुलती तस्वीरों में परिवर्तित करके सुनी सुनाई को आँखों देखी बना देता है। इससे सिनेमा और भी ज़्यादा विश्वसनीय हो जाता है। अब सिनेमा के प्रकार हम लोग पढ़ेंगे। मूक सिनेमा, सवाक सिनेमा और तकनीकी आधारित सिनेमा हम लोगों ने पहले पढ़ा था बेटे। इसके साथ ही व्यावसायिक सिनेमा, अव्यावसायिक सिनेमा या समानांतर सिनेमा में इसको बांटा जाता है। व्यावसायिक सिनेमा वो है जिसका पर्पज होता है बनाने का कॉमर्शियल फ़ायदा उठाना और अव्यावसायिक होता है जिसमें समाज को कोई संदेश देना मकसद होता है। इसके अलावा विश्व सिनेमा और क्षेत्रीय सिनेमा मतलब विश्व सिनेमा जो कि ग्लोबल लेवल पर लोग देख रहे हैं, बना रहे हैं, और क्षेत्रीय सिनेमा जो ग्लोबल लोकल लेवल पर बन रहा है और लोकल लेवल पर ही देखा जा रहा है। स्वतंत्रता पूर्व सिनेमा, स्वातंत्र्योत्तर सिनेमा और इक्कीसवीं सदी का सिनेमा, तीन कैटेगरी बनती है बेटा। आज़ादी से पहले का सिनेमा कैसा था, आज़ादी के बाद कैसा रहा और अब इक्कीसवीं सदी में हमारा अब का सिनेमा कैसा है। तो आप लोग इसको पढ़ चुके हैं बेटा पहले वीडियो में, आराम से लिख सकते हैं अगर आपने देखा हुआ है तो। विमर्श, स्त्री, दलित, पर्यावरण, आदिवासी, किन्नर यानी कि थर्ड जेंडर, बाल आदि से संबंधित विचार विमर्श भी सिनेमाओं में हमें दिखाई पड़ता है और धार्मिक, पौराणिक और ऐतिहासिक सिनेमा तो शुरू से बनता ही आ रहा है। इसके अलावा प्रेम विषयक सिनेमा यानी कि प्रेम त्रिकोण की कहानियाँ या लव स्टोरीज जो है वो भी काफ़ी बनी और राष्ट्र प्रेम और आतंकवादी संबंधी सिनेमा भी काफ़ी हमारे यहाँ चल करके यहाँ पर जो हमें देखने के लिए मिला। सामाजिक यथार्थ की प्रस्तुति होती है सिनेमा में। समाज सुधार, ग्रामीण जीवन, जमींदारी उन्मूलन, शिक्षा और विज्ञान के विकास को दिखाने वाली फ़िल्में हर साल बनती हैं बेटा। किसी महापुरुष, खिलाड़ी, नेता, अभिनेता या सामाजिक आंदोलन के प्रणेता के जीवन पर आधारित सिनेमा बहुत बनता है बेटा। जैसे कि महापुरुष कोई हो या कोई खिलाड़ी हो, कोई नेता हो, कोई अभिनेता हो, उन पर भी बहुत सारी फ़िल्में बनती हैं और इनका आधार जो होता है वो कहीं ना कहीं इनके आधारों पर सिनेमा का वर्गीकरण किया जाता है। इनके अलावा भी और कई कैटेगरीज हो सकती हैं जिनमें कि सिनेमा के जो कलाकार हैं और सिनेमा को बांटा जा सकता है। तो सिनेमा के प्रकार की दृष्टि से सिनेमा के उद्देश्य, विषय, स्वरूप, समय अवधि के अनुसार जो प्रकार होते हैं, बहुत सारे प्रकार इनके अलग अलग आधार पर बांट सकते हैं। लेकिन एक फीचर फ़िल्म यानी कि रूपक और दूसरा डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म यानी कि वृत्त चित्र प्रमुख हैं, ये दो तरीके माने जाते हैं।
फीचर फ़िल्म में फीचर शब्द से आशय है कथा शैली मतलब ऐसी फ़िल्म जिसमें कहानी है। और फीचर फ़िल्म मूलतः व्यवसाय को ध्यान में रख करके ही मनोरंजन के लिए बनाई जाती हैं, जो भी व्यावसायिक फ़िल्में होती हैं, इनका मेन पर्पज होता है मनोरंजन करना। तो इस तरह की फ़िल्मों की लागत में बहुत पूंजी लगती है, इसलिए इनका मकसद होता है कि अपनी पूंजी को वापस निकालना। फ़िल्में ज़्यादातर जो होती हैं, ये कल्पना पर आधारित होती हैं इनकी, और कई बार किसी यथार्थ घटना या पात्र का अतिरंजनापूर्ण चित्रण से भी फिल्मांकन कर दिया जाता है। कई बार तो क्या होता है कि इमेजिनरी कैरेक्टर्स होते हैं और कई बार कोई ऐतिहासिक कैरेक्टर है, उसको ये लोग महिमा मंडित कर देते हैं, उसको फ़िल्म में एक तरह से प्रस्तुत कर देते हैं, ग्लैमर की भरमार होती है। फॉर्मूलाबद्ध सिनेमा भी इसको कहा जा सकता है, जिसमें कि कथा, नृत्य, गीत, प्रेम त्रिकोण, हत्या या बलात्कार का बदला, मार धाड़ वगैरह की प्रधानता होती है। तो इनको ग्लैमर की भरमार भी होती है, इन्हें फॉर्मूलाबद्ध फ़िल्म भी कहा जा सकता है। ये सिनेमा फ़िल्म उद्योग का मुख्य धारा का सिनेमा है और इन फ़िल्मों में नायक या नायिका की प्रधानता होती है। इन फ़िल्मों में नायक और नायिका ज़रूर होती हैं। फीचर फ़िल्मों की अवधि ढाई से साढ़े तीन घंटे होती है। मतलब फीचर फ़िल्म जो बनती है वो आमतौर पर ढाई से साढ़े तीन घंटे के बीच की होती हैं और सामान्यतः सिनेमा घरों में दिखाई जाती हैं ये। तो फीचर फ़िल्मों का हम वर्गीकरण कर लें। पारिवारिक फ़िल्में होती हैं। फीचर फ़िल्में जो बनती हैं किस तरह की फ़िल्में होती हैं? पारिवारिक फ़िल्में होती हैं, जैसे कि सूरज बड़जात्या की फ़िल्में हैं, मैंने प्यार किया, हम आपके हैं कौन। प्रेम प्रधान फ़िल्में होती हैं जिनमें प्रेम एक तरह से जो है कपल्स दिखाई जाते हैं, प्रेम जो है युगलों पे कहानियाँ आधारित होती हैं। हिंसा प्रधान फ़िल्में जो कि आपकी एक्शन मूवी जिनको आप बोलते हैं, सामाजिक फ़िल्में जिनमें कि सोशल इश्यूज़ उठाए जाते हैं, राजनीतिक फ़िल्में जिनमें राजनीतिक मुद्दे लिए जाते हैं और हास्य प्रधान फ़िल्में जिनमें कि हँसी मज़ाक मेन होता है। तो ये सारी की सारी कैटेगरीज फ़िल्मों की आ गई बेटा। एक होती है डॉक्यूमेंट्री सिनेमा, किसी सत्य घटना, तथ्य, सूचना, परिस्थिति या व्यक्तित्व का प्रमुखता से प्रदर्शन किया जाता है इसमें और यथार्थ की सृजनात्मक व्याख्या होती है, यानी कि जो जो देखा, जैसा देखा वो बताया, इसमें कहानियाँ नहीं होती हैं। मुख्य उद्देश्य होता है सूचना देना और शिक्षा देना। फ़िल्म विकास में कथा की प्रधानता होती है, जबकि वृत्त चित्र में विचार प्रमुख होता है। यहाँ पर विचार प्रमुख होता है, कहानी चलती रहती है। जैसे हम किसी मेहमान के यहाँ जाते हैं तो बेटा हम लोग बातें तो करते रहते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हम बिल्कुल बेसलेस बातें कर रहे होते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पर है बेटे। फीचर फ़िल्म की बजाय वृत्त चित्र की अवधि बहुत कम होती है और फीचर फ़िल्म का निर्माण में एक बड़े बजट की ज़रूरत होती है, जबकि वृत्त चित्र जो होते हैं वो बहुत ही कम बजट में बन जाते हैं। आगे फीचर फ़िल्म जो होती है मूल कथा से शुरू होती है, जबकि वृत्त चित्र जो होता है वो केंद्रीय संकल्पना से शुरू होता है। मतलब किस संकल्पना को ध्यान में रखते हुए आपने कोई भी वृत्त चित्र बनाया, उसको ध्यान में रखते हुए उसको बताया जाता है।
छोटे पर्दे यानी टीवी पर डॉक्यूमेंट्री फ़िल्में काफ़ी प्रभावशाली सिद्ध मानी गई हैं बेटा। और डॉक्यूमेंट्री फ़िल्मों के अनेक प्रकार होती हैं, जिनमें सूचनात्मक डॉक्यूमेंट्री होती है, यात्रापरक डॉक्यूमेंट्री होती है, शोधपरक डॉक्यूमेंट्री होती है, सामाजिक डॉक्यूमेंट्री होती है और ऐतिहासिक डॉक्यूमेंट्री होती है। यानी कि कुछ ऐसा डेटा पहुंचाना कि जो सूचना से संबंधित हो, यात्रा से संबंधित हो, किसी शोध से यानी कि खोज से संबंधित हो, सामाजिक डॉक्यूमेंट्री हो या ऐतिहासिक डॉक्यूमेंट्री हो। आगे है टेलीफिल्म, जो कि सिर्फ़ टेलीविज़न पर दिखाई जाने के लिए बनाई जाती है, उसे टेलीफिल्म कहते हैं। इसकी शुरुआत कब हुई और किस उद्देश्य से हुई, इसके बारे में फ़िलहाल यहाँ पर बताना कुछ जो है आपके सिलेबस में शामिल नहीं किया गया है। इन फ़िल्मों में इनके माध्यम से जन स्वास्थ्य, पर्यावरण संरक्षण, जल संरक्षण, ग्रामोद्योग, आवास निर्माण, बाल विकास, साफ़ सफ़ाई, इन सभी विषयों के जो है लेकर के ग्रामीण जनता को प्रेरित किया जाता है। इनका मकसद होता है टेलीफिल्मों का लोगों को किसी न किसी अभियान के साथ जोड़ना। आगे है विज्ञापन फ़िल्में। व्यावसायिक लाभ के लिए किसी व्यापारिक प्रतिष्ठान, कंपनी या दुकान के द्वारा उत्पाद का, अपने उत्पाद का या सेवा को बेचने के लिए फ़ोटो लगाई जाते हैं, बैन लगाई जा, बैनर लगाई जाते हैं और लोगों को एक तरीके से एक, एक कह लो कि ब्रांड एम्बेसडर बनाया जाता है। तो अधिकांश जो होते हैं सुप्रसिद्ध नायक नायिकाओं या खेल जगत के व्यक्तित्व या अन्य कला क्षेत्र में संबंधित व्यक्तित्व को लेकर के बनाया जाता है मुख्य अतिथि, जो कि फ़ेमस होता है आमतौर पर। और टीवी चैनलों पर, सिनेमा घरों में, फीचर फ़िल्मों के बीच बीच में दिखाई जाती हैं ये सारे के सारे विज्ञापन की जो फ़िल्में होती हैं, जिससे कि ग्राहक अपना उत्पादक दोनों को फ़ायदा हो सके। ग्राहक को पता चल जाए कि मार्केट में मेरी नीड की क्या क्या चीज़ें हैं और जो उत्पादन करने वाला है उसको भी टाइम से ग्राहक मिल जाए, उसका सामान टाइमली बिक जाए। तो विज्ञापन फ़िल्मों का आज एक अपना एक अलग अस्तित्व है बेटा एडवर्टाइजमेंट का। एनिमेशन और कार्टून फ़िल्में भी यहाँ पर आ जाती हैं बेटा, मुख्यतः बच्चों को ध्यान में रख के बनाई जाती हैं। इन फ़िल्मों में दंत कथाएँ, पौराणिक कथाएँ, काल्पनिक कथाएँ, प्राचीन घटनाओं, ऐतिहासिक तथ्यों से ध्यान में रखते हुए फ़िल्मों का निर्माण किया जाता है। यानी कि इन फ़िल्मों में मुख्य मकसद होता है बच्चों को कुछ ना कुछ नैतिक शिक्षा देना। इस प्रकार की फ़िल्मों को देखने में समाज का एक बड़ा वर्ग, बच्चे, बूढ़े आदि सभी रुचि रखते हैं। आजकल एनिमेशन तथा कार्टून फ़िल्मों की भी बड़ी धूम है, बहुत अच्छे से पसंद की जा रही है कार्टून और एनिमेशन फ़िल्में। तो ये आपका पार्ट था बेटा चार, पार्ट चार आपका हिंदी का आज कंप्लीट हो गया है। आपको मैंने अभी अभी करा दिया है बेटा, इसमें कहीं आपको कुछ डाउट हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं बेटा। आपको तुरंत के तुरंत आपको हो सके तो रिप्लाई मिलेगा, नहीं तो बहुत जल्दी से जल्दी मैं आपको रिप्लाई देने की कोशिश करूँगी बेटे। और चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है बेटा तो अब कर लीजिए, क्योंकि आपके बाकी के भी सारे के सारे वीडियोस मैं आपके लिए यहाँ पर लेकर के आ रही हूँ। आप लोग देख रहे हैं कि करके आपके वीडियोस आ रहे हैं सारे के सारे, तो आपको पूरा का पूरा कंटेंट आपका यहीं पर मिल जाएगा। पाठ का नाम था आपके सिनेमा की भाषा और उसके विभिन्न प्रकार, जो कि आज हमने पढ़ा।
ये इकाई दो का पार्ट तीन था, इसके बाद दो वीडियोज़ आपके और आएँगे बेटा, उनमें आपका पूरा का पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा। और इसके साथ ही इसके बाद मैं आपके लिए एक जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का भी वीडियो बनाऊँगी, जिसमें आपके जो भी क्वेश्चन बनते हैं पेपर में जो आ सकते हैं उनका मैं वीडियो बनाऊँगी। तो आप लोग बेटा टच में रहिए और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब कर लीजिए बेटा। परीक्षा के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ और नया साल आज से शुरू हुआ है आपका, तो नए साल की भी आपको बहुत सारी शुभकामनाएँ। किसी को कुछ डाउट हो तो बेटा कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Have a great day ahead. जय हिंद, जय भारत।